Assalamalaikum वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Dosto आज हम सऊदी अरब की दो बड़ी अपडेट आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं। पहली जो अपडेट है दोस्तों, जो लोग इस वक्त सऊदी अरब से बाहर छुट्टी पर मौजूद हैं उन तमाम लोगों के लिए है, जबकि दूसरी जो अपडेट है नया वीज़ा स्टार्ट होने के हवाले से है। तो दोनों ही अपडेट आप तमाम दोस्तों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो अगर आप सऊदी अरब में हैं या सऊदी अरब से बाहर हैं, इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं फिर अपडेट की तरफ। दोस्तों पहली अपडेट ये है कि जैसा कि इस हवाले से आप तमाम दोस्तों के सवाल भी आते रहते हैं कि भाई अगर हम सऊदी अरब से छुट्टी पर आए हुए हैं और हमारा वीज़ा इकामा ख़त्म हो चुका है तो क्या हम तीन साल तक सऊदी अरब आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। तो आपको बता दें कि यहाँ पर सबसे पहली बात ये कि अगर आपका वीज़ा इकामा ख़त्म हो गया है तो आप बिल्कुल ही सऊदी अरब आ सकते हो, लेकिन अगर आपका कफ़ील या आपकी कंपनी बुलाए तो ही आप आ सकते हो। यानी अगर आपकी कंपनी आपकी कफ़ील को ज़रूरत नहीं है, वो आपको नहीं बुलाना चाहती है और आपका वीज़ा इकामा रिन्यू नहीं करती है तो फिर आप नहीं आ सकते हो और ऐसी सूरत में आपके ऊपर तीन साल की पाबंदी जो है वो लग जाती है। यानी तीन साल तक आप नए वीज़े पर सऊदी अरब नहीं आ सकते हो। हाँ, अगर उसी कंपनी या उसी कफ़ील के ऊपर आप आना चाहोगे तो तीन साल के अंदर कभी भी आ सकते हो, अगर वही कफ़ील आपको बुलाए तो। लेकिन अगर आप नए वीज़े पर आना चाहते हो तो नए वीज़े पर आने के लिए आपको तीन साल का इंतज़ार करना होगा। अब यहाँ पर एक आपको अपडेट ये भी जारी कर दें कि जो अपडेट मैंने कुछ टाइम पहले आपके साथ शेयर किया था सऊदी जवाज़ात के हवाले से, जिसमें जवाज़ात ने ये कहा था कि अगर किसी बंदे का इकामा जो इस वक्त छुट्टी पर गया हुआ है और इकामा वीज़ा ख़त्म हो गया है तो उसका वीज़ा इकामा ख़त्म हुए अगर छः महीना भी हो चुका है तब भी कंपनी या कफ़ील उसको रिन्यू कर सकता है। यानी कि अगर आपका वीज़ा इकामा ख़त्म हुए एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने या पाँच महीने भी हो चुके हैं, तब भी अगर आपके कंपनी या आपके कफ़ील को आपकी ज़रूरत है तो वो आपके वीज़े और इकामे को जो है वो रिन्यू कर सकता है, जिसके बाद आप सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हो। तो यहाँ पर यही रूल्स जो है वो लागू होता है कि अगर आप सऊदी अरब आना चाहते हो और आपका कफ़ील आपको सऊदी अरब बुलाना चाहता है तो ही आप सऊदी अरब आ सकते हो और आपका वीज़ा इकामा उसके लिए आपके कफ़ील या कंपनी को रिन्यू करना होगा। अगर आपका वीज़ा इकामा ख़त्म हो गया है, तीन से चार पाँच महीने हो चुके हैं, तब भी आप अपने कंपनी या कफ़ील से कांटेक्ट करें। आप ये ना सोचें कि मेरा वीज़ा इकामा ख़त्म हो चुका है अब तो हम नहीं जा सकते हैं। आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। हो सकता है आपकी कफ़ील या कंपनी को आपकी ज़रूरत हो, आप अपने कफ़ील या कंपनी से कांटेक्ट करें और बोलें कि आप मेरा वीज़ा इकामा जो है वो रिन्यू कर दें, हम सऊदी अरब आना चाहते हैं दुबई होकर। तो हो सकता है वो आपका वीज़ा इकामा जो है वो रिन्यू कर दें और आप जो है दुबई होकर सऊदी अरब एंट्री कर सको। क्योंकि अभी डायरेक्ट फ़्लाइट के चक्कर में पड़ना बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि अभी कोई भी अपडेट नहीं है, कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है कि जिसमें बताया गया हो कि फ़्लाइट डेट में फ़्लाइट जो है वो इंडिया से सऊदी अरब के लिए ओपन हो रही है। अभी तक कोई भी ऑफिशियली तौर से अनाउंसमेंट नहीं किया गया है। तो ऐसे में आप तमाम लोग जो है वो इंतज़ार न करें डायरेक्ट फ़्लाइट की। अगर आपको आना है तो आप दुबई होकर सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी दुबई होकर सऊदी अरब आ रहे हैं, तो आप लोग भी आ सकते हो। तो यहाँ पर मैं फिर एक बार बता दूँ कि पाबंदी आपके ऊपर तीन साल की एक ही सूरत में लगती है कि अगर आप छुट्टी पर गए हो और ख़ुद नहीं आना चाहते हो या फिर आपके कफ़ील या आपकी कंपनी आपको नहीं बुलाना चाहती है, तो फिर आपके ऊपर तीन साल की पाबंदी लगती है। अगर आपको उसी कफ़ील या उसी कंपनी के पास आना है या वही कंपनी वही कफ़ील आपको बुलाती है तो आपके ऊपर तीन साल की पाबंदी जो है वो नहीं लगती है। दोस्तों अगली जो अपडेट है वो नया वीज़ा स्टार्ट होने के हवाले से, जैसा कि आप लोगों के सवाल आ रहे हैं कि भाई नया वीज़ा सऊदी गवर्नमेंट कब तक शुरू करेगी, तो यहाँ पर आप तमाम दोस्तों को बताना चाहते हैं कि नया वीज़ा जो है वो सऊदी गवर्नमेंट शुरू कर चुकी है। कल ही एक अपडेट जारी हुई थी, इसमें बताया गया था कि तकरीबन तीन हज़ार वर्कर जो है वो पाकिस्तान से नए वीज़े पर सऊदी अरब आएंगे। सऊदी गवर्नमेंट को तीन हज़ार वर्कर की ज़रूरत है और तीन हज़ार वर्कर के लिए पाकिस्तान के लिए नया वीज़ा जो है वो इशू किया गया है और पाकिस्तान से तीन हज़ार वर्कर जो हैं वो नए वीज़े पर सऊदी अरब आएंगे। और बाकी जिन देशों के साथ सऊदी गवर्नमेंट फ़्लाइटें चला रही है, अगर उन देशों के भी वर्कर की सऊदी को ज़रूरत है तो उन देशों से भी वर्कर जो है वो नए वीज़े पर सऊदी अरब आ रहे हैं। साथ में आपको बता दें कि अगर आप बात करें इंडिया की, तो इंडिया के लिए अभी फ़िलहाल नया वीज़ा जो है वो इशू भी नहीं किया जा रहा है और अगर इशू कर भी दिया जाए तब भी डायरेक्ट फ़्लाइट जो है वो इंडिया से सऊदी अरब के लिए ओपन नहीं है, जिसके चलते लोग जो है वो नए वीज़े पर अभी सऊदी अरब नहीं आ सकते हैं। जब तक डायरेक्ट फ़्लाइट जो है वो ओपन नहीं हो जाती है इंडिया से सऊदी अरब के लिए, जब तक नए वीज़े पर जो लोग हैं वो सऊदी अरब नहीं आ सकते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि आप लोगों के सवाल जो आ रहे हैं कि नया वीज़ा शुरू हुआ कि नहीं हुआ, तो यहाँ पर नया वीज़ा जो है वो शुरू है सिर्फ उन देशों के साथ जिन देशों से फ़्लाइटें शुरू हैं, उन देशों के साथ नया वीज़ा जो है वो सऊदी गवर्नमेंट शुरू कर चुकी है। और साथ में आपको बता दें कि बहुत सारे दोस्तों के ये भी सवाल आ रहे हैं कि भाई हम इंडिया से हैं और हमारा वीज़ा जो है वो स्टम्प हो चुका था, अभी हम कब तक सऊदी अरब आ सकते हैं। तो आपको बता दें कि जब डायरेक्ट फ़्लाइटें ओपन हो जाएगी तो ही आप जो है वो सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हो। आप किसी भी तरह का नया वीज़ा आपका है, अगर आप सऊदी अरब आना चाहते हो तो आपको इंतज़ार करना होगा फ़्लाइट के ओपन होने का। जब फ़्लाइट ओपन हो जाएगी उसके बाद आप जो है वो नए वीज़े पर सऊदी अरब में एंट्री कर सकते हो।